और मानव होकिंग याप पोलेकिन इस वक्त की बड़ी अब डेट आपको बता दे आर्वेंद केजरवाल को जमानत मद रही है 15,000 के निजी मुचलके पर जमानत दे दी गई है ED के समझ न मानने के मामले पर ये जमानत दी गई है समझ ये दो पूरे मामले है एक ED के सामने समन न होने का मामला है वहीं चराब आबसारी घोटाला मामला है तो ये जो जमानत मिली है वो ED के सामने पेच न होने के मामले में जमानत मिली है 15,000 के निजी मुचलके पर जो कि मानव भी इस वक्त की बड़ी अपडेट हमें बता रहे थे 15,000 के निजी मुचलके पर कम से कम एक मामले में अब अर्विंद केर्जिवाल को बेल मिल गई है ये इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट अर्विंद केर्जिवाल को जमात मिल गई है 15,000 के निजी मुचलके पर जमाना दे दी गई है ED के समंस न मानने के मामले में यह जमान दी गई है, अर्विन केरजिवाल को ED के ओर से 8 वार समंस भेजा गया, लेकिन कोई न कोई बहाना देकर, कोई न कोई वजह बताकर, अर्विन केरजवाल ED के सामने प्रस्तुत नहीं हुए थे, और इसी पूरे मामले में, अब 15,000 के नि दिखाई दे रहे हैं यह बेल मिल गई है अर्विन के जिवाल को? अर्विन के जिवाल की मुश्किलें कम होती नजर नहीं आ रही है जो एडी सूतर बता रहे हैं कि उन्हें आठ संबन्स भेजे जा चुके हैं और जो एडी सूतर बता रहे हैं कि उन्हें फिर से संबन्स कर सकती है पूस्ताज में शामिल होने के लिए बुलाने के लिए तो अ अब फिलहाल के लिए ये फॉरी तोर पर राहत दिखाई दे रहे हैं लेकिन मामला क्या आगे पेचीदा समझें या राहें आसान होंगी अर्विंद केज़िवाल के लिए क्या देख पा रहे हैं आप आगे बिल्कुल देखिए हमको इसमें इंतजार करना चाहिए कि कोट में और क्या क्या कहा है इस मामले में जमानत मिल चुकी है अर्विंद केज़िवाल कोट से भी निकल गए हैं यह मैं अपने दर्शकों को ताज़ा अप्रेट दे रहा हूं और यह सारी सारी जान करें हमको लाइ अर्विंद केज़िवाल एडी के सामने पेश होते हैं वो एडी के सवालों के जवाब देते हैं तो इससे कई नगाई जाच में सही होगा और एडी भी यही दलील कोट में दे रही है जमानत मिलना अलग चीज़ है क्यों टेक्निकल पहलू है जमानती धाराओं में एडी न के मुखिया है मुखिमंत्री भी है और इसके साथ साथ उनकी देखरेक में यह सारा मामला हुआ है ऐसा एडी दावा करती रही है आनंद जो अर्वन केज़वाल की वकील है रमेश गुपता क्या कोई जानकारी इस बार में निकल कर सामने आई है कि उन्होंने क्या दलील दी है कोड के सामने देखिए कुछ देर के बाद जो रमेश गुपता है वो भी वहाँ पर मीडिया से बात करेंगे बताएंगे कि किस तरह की कूरी कोड के सुनवाई रही है लेकिन जो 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 जमानत मिली आनंद लोटेंगे आपके पास अर्वन के जुवाल के इस पूरे मामल अर्विंद के जिवाल दिली की राउ जिवनी कोड में पेश होने के लिए पहुंचे थे जहां पर उन्हें निजी मुचलके पर 15,000 के निजी मुचलके पर फिलाल के लिए बेल दे दी गई है और ED की याचिका से जुड़ा हुए पूरा मामला था जिस पर कोड में पेश हो आप बहच की सुरुवात करेंगे यहने की अभी जो 174 की जो कारवाई थी जो कंप्लेंट फाइल की ती ED ने उस मामले में जरूर अर्विंद के जिवाल को रहत मिल गई है उन्हें 15,000 के बेल बॉन्ड पे जमनत मिल गई है लेकिन जो पीमले का मामला यहने जो शराब जो अर्विंद केजरिवाल तरफ से पेश हुए वो क्या दर्विंद के जरूर रखे है और इडी के तरफ से अब ही तो फिलहाल के लिए बेल मिल गई है एक मामले में अर्विंद केजरिवाल को लेकिन यह पूरा प्रोसस क्या है और आगे क्या कुछ रहने वाला है हमारे दर्शकों के ही करके समझाइए जरा देखिए नियूज एटीन इंडिया के जर्शकों को समझना होगा कि आज मामला कोट में था वो केवल और केवल इतना था कि इडी ने एक शिकायट जर्वाई को समन किया है उसकी तामील नहीं हो पा रही है वो कोट में पेज केवल एक महीने की सजा और पांसुर उपे जुर्माने का प्रावधान है ये बेल लोगल बेल कोट के सामने बेल उने मिल गई है अब वो अपने घर वापिस निकल गए है अब इस मामले के शिकायट पर बहस चलेगी दुनों पक्स अपनी जलीरे रखेंगे कि आखिर अखि करे का तालुक नहीं है इसी अभी भी अर्विन केजरिवाल को समन कर सकती है दोबारा से उने बुला सकती है लेकिन इस कोट के सामने ये सवाल नहीं है कि अर्विन केजरिवाल को को एडी के सामने पेश करवाया जाए ये कोट को तै नहीं करना कोट के सामने केवल इतना माम कि अर्विन केजडिवाल पिछले समन पर पेश नहीं हुए लेहाजा उनके घ्लाफ आई-टी-सी के तहट अपराद बनता है उस अपराद के लिए शिकायत एडी की थी जिस मामले में अर्विन केजडिवाल ने पेश ओकर के बेल ले लिए अब इस मामले का ट्रायल चलेगा पूरी सुनवाई होगी पूरा ट्रायल चलेगा दोनों पक्स अपनी अपनी दलीरे रखेंगे उसके बाद जाकर अपना फैसला सुनाईगी लेकिन एडी अगर चाहती है कि अर्विन केजडिवाल को वो पूस्ताज करना चाहती है बुलाने के लिए तो वो दोबारा से उन बढ़ेंगी ही आगे ऐसा है क्या केजडिवाल को आठ बार संबन्स किये जा चुके हैं और वो बार बार संबन्स में पेश नहीं हो रहा है और अभी एडी के बाद ये भी विकल्प है कि वो उन्हें नौवा संबन या दसवा संबन भी पूस्ताज के लिए भेश सकती है और देखेगी कि अर्विन की बाद भी एक कंप्लेंट फाइल जो है वो एडी ने कोड में फाइल करी थी कि एहमन सुरेन मुख्यमंतरी थे और वो एडी की पूस्ताज में लगातार साथ आठ संबन के बावजूद भी पेश नहीं हो रहे थे तो ये कानूनी विकल्प है एडी के पास भी है और इन के जिवाल को संबन्ज भी कर सकती है जे आनन्द यह तो हमने एडी के पास कौन से विकल्प हैंकी बात करि लेकिन मानोश थार हमें अब यही समझाई है कि आब आवादी पार्टी और खार अरुनके पास क्या कुछ विकल्प दिखाई दे रहे हैं किस तरीके से आगे ब गया इसकर दो रहे कि दो ने नहीं किया उसके बाद बढ़ कि बारी इसके क्षाइब करद अपर कर रहे हैं यह पूरा प्राइल आगे चलता रहेगा अमादी पाड़ी तरफ से लगातार यह जरूर कशा गया कि यह सारे समन्ध एडी के हैं वो गहर कानूनी है और एक दोईश की भावना से राजनीतिक शड़न्त के तेद अर्विंद केजीवाल को भेज जा रहा है। पर की कविता ने को जवाब ने दिया था इसके चलते काुट को गिरफ सतार किया गया है और बकाइदा पंच रामाव कि लिखा गया एकार कोजाए कि निsst समय आध कोछ नान कोष रेधां कोज कस अनुकत भान वर्ट Acho और दर्श्कों को समझाएं देखिए आरविन केजरिवाल आज कोट पहुंचे उनके जो वकीले रमेज गुपता वो कोट पहुंचे थे जो एडी के तरब से जो एडिशनल सॉलिस्टे जनरल थे वो कोट पहुंचे थे और उसके बाद वहां पर चुकी मैंने आपको पहले ही वत रखी जाएगी और जैसे कि हम आपको लगातार बता रहे हैं कि जो लिकर घोटाला है दिल्ली आपकारी घोटाला जो है उसमें अरविन केजरिवाल को आठ सम्मन एडी की तरफ से भेजा जा चुके हैं अभी एडी के पास काफी विकल्प हैं वो वापस कोट जा सकती है वो उसमें या आज कोट में किस तरह की दलील वो इडी के तरफ से जो एडिस्टन सॉलिसिजर जनरा जनरा ले वो क्या-क्या बाते रखते हैं और रमेज गुपता जो है वो अरविन केजरिवाल जो है वो इस्तमाल करेगी